दोस्तों, अंजीर एक स्वादिष्ट, स्वास्थे वर्धक और बहुपीरोगी फल है। इसके पके फल को भी खा सकते हैं। सुखाया फल मेवे के रुप में बिगता है। सूखे फल को टुकरे टुकरे करके या पीसकर दूद और चीनी के साथ खाया जाता है। इसका स्वादिष्ट जैम भी बनाया जाता है। विश्व के सबसे पुराने फलों में से एक अंजीर रसीला और गुदेदार फल होता है। देश के विभिन भागों अंजीर के वरक्षगाये जाते हैं। इसके अलावा अरब और दूसरे देशों से भी अंजीर मताये जाते हैं। गर्मियों में ज्यादा उगने वाले इस फल को सूखे फलों के रूप में अधिक समय तक सुरक्षित रखा जा सकता है। शुरुआत में अंजीर के फलहरे होते हैं लेकिन पग जाने के बाद ये लाल और आस्मानी हो जाते हैं। कबज ये कॉंस्टिपेशन को दूर करने वाला और शारीरिक शक्ति देने वाला अंजीर जुकाम और फेफडे के रोगों में काफी लाबकारी है जिन लोगों को दमा हो जिसमें कफिया, बलगम, निकलता हो उसमें अंजीर खाना गुनकारी है। दोस्तों, अंजीर को स्वास्थे के लिए बहुत फायदे मंद माना जाता है। तो चलिए आज हम आपको अंजीर खाने से होने वाले फायदों के बारे में बताते हैं। नमबर वान, अंजीर में आइरन और कैल्शिम प्रचर मातरा में पाए जाने के कारण ये इनीमिया में लाभप्रद होता है। बस्क मुनक के और आठ अंजीर 200 मिली लीटर दूद में उबाल कर पी लें। इससे रक्त में वरधी और रक्त संबंधी विकार दूर हो जाते हैं। नमबर टू, तीन से चार पके अंजीर दूद में उबाल कर रात को सोने से पहले खाएं। और उसके बाद वही दूद पी लें। इससे कबज में लाभ होता है या चार अंजीर को रात को सोते समय पानी में डाल कर रख दें। सुबह थोड़ा सा मसल कर पानी पीने से कबज दूर हो जाती है। पना कर सिर पर लेप करने से सिर का दर्द ठीक हो जाता है। नमबर सेक्स तीन-चार सुखे अंजीर को शाम के समय पानी में डाल कर रख दें। सुबह अंजीरों को मसल कर प्रति दिन सुबह खाली पेट खाने से बवासीर दूर होती है। नमबर सेवन अंजीर में कैल्शिम बहुत होता है जो हड़ियों को मजबूत करने में सहायक होता है। आपको बस केवल दिन भर में 4-5 अंजीर खाना होगा और फिर इससे लाब हो जाएगा। नमबर एट मुंगे चाले होने पर अंजीर की पतियों को जलाकर भस्म बनाकर पीसकर मुंगे लगाने से चाले जल्द ठीक होते हैं। नमबर नाइन मधुमे रोग में अन्य फलों की तुलना में अंजीर का सेवन विशेश लाबकारी होता है। और लास्ट है नमबर टेन श्वेट प्रदर या सफेद पानी में भी अंजीर एक कुनकारी फल है। श्वेट प्रदर महिलाओं में होने वाली एक यौन बीमारी है। तो दोस्तों उमीद करते हैं कि इस वीडियो से आपको अच्छी जानकारी मिली होगी। तो फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सबसक्राइब करें।